दोस्तों नमस्कार, एनसीईआरटी गणित कक्षा 10वीं में आपका स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली 8.4 के प्रश्न संख्या 1 को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 1 है, त्रिकोणमितीय अनुपातों साइन ए, सेक ए और टेन ए को कॉट ए के पदों में व्यक्त कीजिए। दोस्तों इस सवाल को सॉल्व करने के लिए हमें कुछ त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं याद होनी चाहिए। आइए देख लेते हैं वो त्रिकोणमितीय सर्वसमिका कौन सी है। तो ये त्रिकोणमितीय सर्वसमिका है sine square theta plus cos square theta बराबर एक, एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा बराबर सेक स्क्वायर थीटा और एक प्लस कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कोसेक स्क्वायर थीटा। इस तीन सर्वसमिका से कुल 9 सर्वसमिका बनेगी। अब कैसे बनेगी आइए बनाकर दिखाते हैं। पहला सर्वसमिका है मेरा sine square theta plus cos square theta बराबर 1। तो इसको हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा बराबर एक को पहले कर लेते हैं और प्लस कॉस स्क्वायर थीटा है तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। इसके बाद अगर हम कॉस स्क्वायर थीटा बराबर करते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा बराबर करते हैं तो 1 को पहले लिखेंगे और प्लस साइन स्क्वायर थीटा है तो ये हो जाएगा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा। ठीक इसी में अगर हम इसका स्क्वायर हटा देते हैं तो क्या हो जाएगा साइन थीटा बराबर, तो जब इसका स्क्वायर हटता है तो हम बराबर के बाद वाले को रूट में कर देते हैं तो ये हो जाएगा मेरा root under one minus cos square theta. अगर हम यहाँ स्क्वायर हटाते हैं तो ये हो जाएगा कॉस थीटा बराबर root under one minus sine square theta, तो ये हो जाएगा 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा। दूसरा सर्वसमिका है मेरे पास 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा बराबर सेक स्क्वायर थीटा, तब हम इसको लिख सकते हैं दूसरे वाले को 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा बराबर सेक स्क्वायर थीटा, तब ये हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा बराबर, इसको पहले लिख लेते हैं तो ये हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा और प्लस एक है तो ये हो जाएगा माइनस एक। अब अगर हम सेक को पहले लिख लेते हैं तो ये हो जाएगा sec square theta plus tan square theta है तो ये हो जाएगा मेरा माइनस टेन स्क्वायर थीटा और प्लस एक है तो ये हो जाएगा माइनस एक बराबर शून्य। तो फाइनल ये हो जाएगा मेरे पास sec square theta minus tan square theta और माइनस एक जब बराबर के बाद आ जाएगा तो ये हो जाएगा मेरे पास प्लस का एक। तीसरा सर्वसमिका है मेरे पास 1 प्लस कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कोसेक स्क्वायर थीटा, तो आइए इसे भी तोड़ लेते हैं।
तीसरा है मेरे पास one plus cot square theta बराबर कोसेक स्क्वायर थीटा। तब इसको हम लिखेंगे कॉट स्क्वायर थीटा, पहले लिख लेते हैं कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कोसेक स्क्वायर थीटा को पहले लिख लेंगे कोसेक स्क्वायर थीटा और प्लस एक है तो ये हो जाएगा माइनस का एक। इसके बाद अगर हम कोसेक स्क्वायर थीटा को पहले लिखते हैं तो क्या हो जाएगा, प्लस कॉट स्क्वायर है तो ये हो जाएगा माइनस कॉट स्क्वायर थीटा और प्लस एक है तो ये हो जाएगा माइनस का एक बराबर शून्य। तो cosec square theta minus cot square theta minus एक जब बराबर के बाद आ जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस का एक। तो कुल मिलाकर हमने एक, दो और तीन सर्वसमिका को नौ सर्वसमिका में बदल दिया। अब जैसे मैंने इसको रूट में किया था वैसे हम इसको भी रूट में कर सकते हैं। यहाँ स्क्वायर हटेगा तो ये हो जाएगा root under sec square theta minus एक और यहाँ अगर हम करते हैं इसका स्क्वायर हटाते हैं तो ये हो जाएगा root under cosec square theta minus एक। अब आगे बढ़ते हैं और सवाल को सॉल्व करते हैं। तो प्रश्न में सबसे पहले कह रहा है कि साइन ए को कॉट ए के पद में व्यक्त करना है, इसके बाद में सेक को भी कॉट के पद में व्यक्त करना है और टेन को भी कॉट के पद में व्यक्त करना है। तो सबसे पहले हम साइन ए को कॉट के पद में व्यक्त करते हैं। क्या है, एक नंबर में है मेरे पास साइन ए, इसे हमें क्या करना है कि कॉट के पद में व्यक्त करना है। तो साइन का कोई भी ऐसा फॉर्मूला या ऐसा सर्वसमिका नहीं है जिसे हम डायरेक्ट कॉट के पद में व्यक्त कर सकते हैं। तो आइए कॉट के पद में व्यक्त करने के लिए हम क्या करते हैं कि सबसे पहले त्रिकोणमितीय सर्वसमिका और त्रिकोणमितीय सूत्र को देख लेते हैं। तो हमारे पास कुल मिलाकर तीन जो त्रिकोणमितीय सर्वसमिका है इसमें से हमें ये पता करना है कि साइन का और टेन का संबंध किस फॉर्मूला में है। कि साइन स्क्वायर थीटा अगर करते हैं तो one minus cos square theta हो जाता है। अगर हम यहाँ देखते हैं सेक स्क्वायर थीटा तो सेक स्क्वायर थीटा का अपोजिट होता है एक बटा में कॉस स्क्वायर थीटा। और अगर हम यहाँ देखते हैं कोसेक स्क्वायर थीटा तो कोसेक स्क्वायर थीटा का अपोजिट होता है एक बटा में साइन स्क्वायर थीटा। तो यहाँ साइन स्क्वायर थीटा भी आ जाएगा और कॉट के पद में भी हम इसको व्यक्त कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं कि कोसेक स्क्वायर थीटा को हम साइन थीटा के पद में कैसे लिखेंगे, इसके बाद हम कॉट के पद में व्यक्त करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कोसेक थीटा बराबर होता है एक बटा साइन थीटा और साइन थीटा बराबर होता है एक बटा कोसेक थीटा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि साइन थीटा को एक बटा कोसेक थीटा के पद में व्यक्त कर लेते हैं। तो अभी हमने आपको बताया कि साइन ए का मान होता है एक बटा में क्या होता है, कोसेक ए, क्योंकि वहाँ थीटा था और यहाँ कोण के जगह पे क्या है, ए है, तो हम ए ही लिखेंगे। इसके बाद एक है तो एक ही देंगे, बाटा है तो बाटा देंगे। कोसेक ए, तो कोसेक ए को हमें कॉट के पद में व्यक्त करना है, तो देख लेते हैं कि कोसेक ए बराबर क्या होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कोसेक स्क्वायर थीटा बराबर होता है एक प्लस कॉट स्क्वायर थीटा। अगर हम इसका स्क्वायर हटा देते हैं तो क्या करना है, इसको रूट में करना पड़ेगा। अगर हम इसका स्क्वायर हटाते हैं तो इसको रूट में कर देते हैं, तो कोसेक थीटा बराबर हो जाता है root under one plus cot square theta. तो लिखेंगे root under one plus cot square और थीटा की जगह पे क्या है, तो यहाँ ए है इसलिए ए लिखेंगे। यही मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि साइन ए को हमने कॉट के पद में व्यक्त कर दिया है। अब आगे बढ़ते हैं और सेक ए को कॉट के पद में व्यक्त करते हैं। तो दूसरा है मेरे पास सेक ए बराबर, अब हमें ये देखना है कि ऐसा कौन सा सर्वसमिका है जिसका संबंध सेक से भी हो और कॉट से भी हो। तो आइए देख लेते हैं। यहाँ क्या है, सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square theta. मेरे पास क्या है, सेक ए, यानी थीटा के जगह पे क्या है, ए है। तो चलिए यहाँ स्क्वायर लगा हुआ है, मेरे पास स्क्वायर नहीं है, यहाँ सेक स्क्वायर थीटा है, लेकिन यहाँ क्या है, टेन स्क्वायर थीटा है। तो हमें पता है कि टेन थीटा जो होता है वह एक बटा कॉट थीटा होता है। तो हमें स्क्वायर का ज़रूरत नहीं है। इस स्क्वायर को जब हम हटा देते हैं तब क्या करते हैं कि यहाँ इसको हम रूट कर देंगे और इस स्क्वायर को हटा देंगे, तो ये हो जाएगा सेक थीटा बराबर root under one plus tan square theta. तो आइए लिख लेते हैं। तो ये हो जाएगा मेरे पास root under one plus tan square और थीटा की जगह पे क्या लिखना है, ए लिखना है। अब हम इसको लिख सकते हैं रूट अंडर वन है तो वन, प्लस है तो प्लस, और टेन स्क्वायर ए को हम लिख सकते हैं एक बटा कॉट स्क्वायर ए। अब हमें यहाँ बटा का जोड़ बना देना है, तो ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर ए में एक से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा कॉट स्क्वायर ए प्लस है तो प्लस एक बटा क्या हो जाएगा कॉट स्क्वायर ए।
अब root under cot square A plus एक और बटा करेंगे root under cot square A. तो ए तो रूट में ही रहेगा, ए रूट के बाहर नहीं निकलेगा, तो इसको हम लिख लेंगे root under cot square A plus एक बटा कॉट स्क्वायर ए यहाँ दो बार है, तो जो संख्या रूट के अंदर दो बार होता है उसको हम रूट के बाहर एक बार लिखते हैं, तो ए हो जाएगा मेरे पास कॉट ए। यही मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो हमने यहाँ सेक ए को कॉट के पद में व्यक्त कर दिया, कॉट के अलावा यहाँ कोई अन्य पद नहीं है। अब बढ़ते हैं आगे। आगे है टेन ए को कॉट के पद में व्यक्त करें, तो आइए करते हैं। तीसरा है मेरे पास टेन ए, तो आपको पता है कि टेन का फॉर्मूला क्या होता है, तो एक बटा कॉट ए होता है। आइए आपको दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कि टेन थीटा बराबर होता है एक बटा कॉट थीटा, तो यही मेरा फाइनल क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको किसी प्रकार की कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।